Hello everyone, welcome to our channel Naukri Finders. मैं हूं साक्षी आराध्य के साथ। आज के वीडियो में हम बात करेंगे गवर्नमेंट वैकेंसी जो कि है इलेक्ट्रॉनिक इंजीनियर्स के लिए। सो, आज का ये वीडियो भी Electrical engineers के लिए है और नेक्स्ट वीडियो में हम दूसरी इंजीनियरिंग फील्ड्स को भी कवर करेंगे। तो यदि आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब कर लें। तो आइए आज का वीडियो हम शुरू करते हैं। सबसे पहले हम बात करेंगे एनएमडीसी कंपनी की वैकेंसी के बारे में। यहाँ पर 67 वैकेंसीज़ है, एग्जीक्यूटिव ट्रेनिंग की पोस्ट है और salary रहेगी sixty to fifty thousand per month. Location है तेलंगाना। कैंडिडेट का सिलेक्शन इंटरव्यू के थ्रू होगा, कोई एग्ज़ाम नहीं है यहाँ पर, डायरेक्ट इंटरव्यू होगा। और यहाँ पर apply करने के लिए लास्ट डेट है ट्वेंटी फर्स्ट मार्च। और इस पोस्ट पर apply करने के लिए आपको एनएमडीसी की ऑफिशियल वेबसाइट पर जाना होगा। वेबसाइट ओपन करने के बाद आपको रिक्रूटमेंट टैब सर्च करना है और उसके बाद आपको एक नोटिफिकेशन दिखेगा। उस नोटिफिकेशन पर क्लिक करने के बाद आपको पूरी डिटेल्स दिखेगी। उन डिटेल्स को आप अच्छी तरीके से पढ़ लें और फिर आपको एक एप्लीकेशन लिंक दिखेगी। आप उस पर क्लिक करते हैं तो आपके सामने एक फॉर्म आ जाएगा। उस फॉर्म में अपनी डिटेल्स को अच्छे से फिल कर दीजिए और उस फॉर्म के साथ रिक्वायर्ड डॉक्यूमेंट्स जो वहाँ मेंशन होंगे उनको स्कैन करके एप्लीकेशन के साथ सबमिट करना है। तो यही प्रोसेस है यहाँ पर apply करने के लिए। अब बात करते हैं हम Hindustan Petroleum Corporation Limited की वैकेंसी के बारे में। यहाँ पर 25 vacancies है, Location है मुंबई, salary रहेगी वन लाख सिक्सटी थाउजेंड और Freshers apply कर सकते हैं। यहाँ पर सिलेक्शन तीन राउंड्स में होगा। सबसे पहला राउंड होगा computer based test, next round होगा ग्रुप टास्क, थर्ड राउंड होगा पर्सनल इंटरव्यू। तो यहाँ पर यही सब चीज़ें रहेगी। और यदि आपको यहाँ पर apply करना है, आप इस इसके लिए इंटरेस्टेड है तो लास्ट डेट है फिफ्टींथ अप्रैल। आप फिफ्टींथ अप्रैल के पहले यहाँ पर apply कर सकते हैं। हमारी नेक्स्ट वैकेंसी है आईटीआई लिमिटेड कंपनी में। Location रहेगा उत्तर प्रदेश, एज लिमिट है थर्टी इयर्स और यहाँ पर सिलेक्शन प्रोसेस रहेगा कि फर्स्ट आपका टेस्ट होगा, रिटन टेस्ट, एंड उसके बाद आपका इंटरव्यू होगा। यहाँ पर आपकी salary है nineteen thousand approx per month.
यहाँ पर भी अप्लाई करने का सेम प्रोसीजर है, आपको ऑफिशियल वेबसाइट पर जाना होगा आईटीआई लिमिटेड की, और यदि आपको इसकी लिंक चाहिए तो हम आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको इसकी लिंक मिल जाएगी, आप वहाँ से अप्लाई कर सकते हैं। यहाँ पर यदि आपको अप्लाई करना है तो आपको एटीन्थ मार्च लास्ट डेट है, उसके पहले आप अप्लाई कर लें। नेक्स्ट वैकेंसी है आईआईएम सिरमौर में। यहाँ पर और भी कई सारी पोस्ट के लिए vacancies है और जूनियर इंजीनियर के लिए थर्टीन vacancies है। तो यहाँ पर एज लिमिट है thirty to fifty six years और एक्सपीरियंस रिक्वायर्ड है। यहाँ पर आपका salary रहेगी twenty nine thousand to two lakh per month. और यहाँ पर सिलेक्शन प्रोसेस पहले टेस्ट होगा आपका, उसके बाद इंटरव्यू। और अप्लाई करने के लिए आपको ऑफिशियल वेबसाइट पे जाना होगा, वहाँ पे आप जिस भी पोस्ट के लिए अप्लाई करना चाहते हैं उस पोस्ट पे अप्लाई ऑनलाइन ऑप्शन होगा, वहाँ पे क्लिक करके एप्लीकेशन फॉर्म सबमिट करना है और अपनी फ़ोटोग्राफ और सिग्नेचर को स्कैन करके वो भी सबमिट करना है। और जब आप सबमिट कर देते हैं तो उसका एक प्रिंट आउट अपने साथ रखें जो कि आगे की प्रोसेस में काम होगा, हेल्पफुल आएगा आपके लिए। और यहाँ पर आपको एप्लीकेशन फ़ीस देना होगी, यदि आप जनरल कैटेगरी और ओबीसी कैटेगरी के हैं तो आपके लिए 500 फ़ीस है। और यदि आप एससी एसटी या वुमेन है अप्लाई करना चाहते हैं तो यहाँ आपके लिए कोई फ़ीस नहीं रहेगी। अब बात करते हैं नेक्स्ट वैकेंसी की जो कि है S V N I T company में, और यहाँ पर 54 vacancies है और Location है गुजरात। एज लिमिट है 27 to 56 years. Selection process पहले रिटन टेस्ट होगा और बाद में इंटरव्यू। Salary आपकी 18,000 से लेकर 1 लाख अप्रॉक्स पर मंथ रह सकती है। यहाँ पर अप्लाई करने के लिए भी आपको सेम प्रोसीजर अप्लाई करना पड़ेगा जो कि है आपको उनकी ऑफिशियल वेबसाइट पर जाके अप्लाई करना रहेगा। एप्लीकेशन फॉर्म के साथ डॉक्यूमेंट स्कैन करके सबमिट करना है। और यदि आप यहाँ पर अप्लाई करना चाहते हैं, आप इंटरेस्टेड है, तो आपको यहाँ अप्लाई करने के लिए नाइनटीन्थ अप्रैल से पहले अप्लाई करना होगा, क्योंकि नाइनटीन्थ अप्रैल लास्ट डेट है। अब बात करते हैं कुछ और कंपनीज़ की जिसके बारे में मैं आपको उसकी Location बताऊंगी। और अप्लाई करने के लिए आपको उसकी ऑफिशियल वेबसाइट पे जाना होगा और आपको वो लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी मिल जाएगी। तो सबसे पहली है Hitachi ABB power grid, location है वडोदरा। नेक्स्ट है Eicher Motors, Location है मुंबई। WSP location है बेंगलोर।
S U E Z location है बेंगलोर, ए कॉम Location है गुरुग्राम, बेयर्स Location है वापी, वॉल्वो ग्रुप Location है Bengaluru, Swades Foundation and SEBI location है मुंबई। तो यहाँ पर Freshers apply कर सकते हैं और आपको इसके लिए ऑफिशियल वेबसाइट पर जाना होगा और वहाँ से अप्लाई करना होगा। तो आज की वीडियो में केवल इतना ही। ये सभी vacancies जेन्युइन है और यदि आपको apply करना है तो आप उसकी पर्टिकुलर डेट्स ध्यान रखें और उसके पहले apply ज़रूर कर लें। और इस वीडियो को लाइक शेयर करना ना भूलें। Thank you for watching and have a nice day.